आज की वीडियो स्पेशली ऐसे लोगों को ध्यान में रख के मैंने बनाई है जिनके घुटनों में ऑलरेडी दर्द होता है, और जब घुटनों में दर्द होता है ना तो वो इतना असहनीय होता है, स्पेशली जब आप चलते हैं, घूमते हैं, दौड़ने का तो बस आपका मन करता है लेकिन आप दौड़ भी नहीं पाते हैं, या कि फिर सीढ़ियाँ चढ़ते वक्त, कभी कोई बाज़ार से सामान लाना है, ऐसे वक्त में घुटनों में असहनीय दर्द आपको ये सारे काम नहीं करने देता। पहले तो एक वक्त था कि आप एक सर्टेन एज के बाद घुटनों में दर्द जो है वो एक्सपीरियंस करते थे, लेकिन आज बहुत यंग एज में ही लोग घुटनों के अराउंड दर्द महसूस किया करते हैं। आज इसी वीडियो में आपको ये सारी एक्सरसाइजेज मैं सिखाऊंगी। तो आज की वीडियो में मैं सारी की सारी आपको simple super easy effective exercises सिखाऊंगी, जिससे आप अपने नी के अराउंड की जो मसल्स हैं उनको मजबूत करेंगे, उनमें स्ट्रेंथ डेवलप करेंगे, जिससे धीरे धीरे आप इस समस्या से उबर सकें, आपको छुटकारा मिल सके। नमस्कार दोस्तों, मैं शहीदा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel yoga with Shaheeda में। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? तो सबसे पहले जान लेते हैं जो ये knee pain की समस्या है ये एक्चुअली में होती क्यों है, रूट कॉज क्या है। देखिए, हमारी बदलती हुई लाइफस्टाइल की वजह से क्या होता है, हर एक चीज़ हमारे कंफर्ट के इर्द गिर्द घूमती है कि एक फ़ोन कॉल किया तो आपका खाना घर पे डिलीवर हो गया, घर के काम काज करने के लिए आपको कपड़ा धोने के लिए मशीन है, आपको बर्तन धोने के लिए मशीन है, रूम साफ़ करने के लिए मशीन है, तो उठना बैठना इतना ज़्यादा हो नहीं पा रहा है, जिससे शरीर जो है ना, जिस इसका इस्तेमाल जिस तरीके से होना चाहिए डे टू डे लाइफ में, वो फिज़िकल एक्टिविटी भी नहीं हो पाती। इसकी वजह से हमारे जॉइंट्स के जो आसपास की मसल्स है, जॉइंट्स में वीकनेस आने लगती है, मसल्स में वीकनेस आने लगती है, और ये धीरे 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 करके डेवलप करता है knee pain, एंकल पेन, पैरों में दर्द, फटन, सूजन, इस तरीके की समस्याओं में। तो आपको करना क्या है कि ये सारी एक्सरसाइजेस को आपको आज से ही देखना है, करना है, शुरू कर देना है। और इस वीडियो को जो है तो अंत तक देखिएगा ताकि आप सारी की सारी एक्सरसाइजेस अच्छी तरीके से समझ पाएँ, सीख पाएँ। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करने में बिल्कुल भी झिझक मत महसूस कीजिएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस परिवार का आपको अटूट हिस्सा बन जाना है, क्योंकि ऐसी कई सारी वीडियोस इस चैनल पर मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ और करने वाली भी हूँ। आज के अभ्यास को करने के लिए हम आराम से अपनी कुर्सी पर बैठ जाएंगे। ऐसी कुर्सी को इस्तेमाल करेंगे जिसमें हैंड रेस्ट हो और उस कुर्सी में पहिए ना हो और वो कुर्सी बहुत स्टेबल हो। प्लास्टिक की कुर्सी हो सकती है, लकड़ी की कुर्सी हो सकती है। दोनों हाथों को अपने हैंड रेस्ट पर रखेंगे, थोड़ा सा पीछे की तरफ ऐसे झुक जाएंगे ताकि जो बैक रेस्ट है उसमें आप आराम कर सकें। और फिर उसके बाद पैरों को एकदम ढीला छोड़ दें। फिर आराम से धीरे से अपने पैरों को इस तरीके से उठाएं और पैर की उंगलियों पर सबसे पहले काम करना शुरू करें। ऐसे इस तरीके से खोलें, फिर दबा दें, फिर खोलें, फिर दबा दें, खोलें और फिर दबा दें। इसका अभ्यास कम से कम आपको दस से पंद्रह बार करना है। इस तरीके से खोलें, दबाएं, खोलें, दबाएं, खोलें, दबाएं, खोलें, दबाएं, दस से पंद्रह बार। आराम से कहीं भी बैठे हुए हो, पार्क में बैठे हुए, तब भी इस तरीके का अभ्यास आप कर सकते हैं। इस तरीके से खोलें, दबाएं। अब ये इस तरीके से करने के बाद अभ्यास, दूसरे अभ्यास में अपनी एंकल्स पर ध्यान लेके जाएं, इस जगह पर ध्यान लेके जाएं। उंगलियों पर काम कर लिया, अब एंकल्स पर। अब एंकल्स को ऑल्टरनेट ऐसे अंदर बाहर, अंदर बाहर, अंदर बाहर, अंदर बाहर, इस तरीके से मूव करें, ऐसे धीरे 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 धीरे। इससे क्या होगा, बहुत से लोगों के ना एंकल जो है बहुत स्टिफ होते हैं, बहुत टाइट होते हैं, कड़ापन होता है, तो वो कड़ापन कम होगा। और जितना ज़्यादा कड़ापन आपके शरीर में होगा ना, उतना ही ज़्यादा आप उन एरियाज़ में इंजरी के चांसेस अगर होते हैं, तो अगर इंजरी होती है तो आपको वहाँ पर आ, बहुत ही ज़्यादा वो बॉडी शॉक एब्जॉर्ब नहीं कर पाती है, जिसकी वजह से आप इंजर्ड हो जाते हैं। ऐसे ऐसे। अब एंकल को ऑल्टरनेट मूव करने के बाद अब साथ साथ मूव करें, अंदर की तरफ खींचें दोनों घुटनों को, दोनों पैर के बड़े अंगूठे को बॉडी की तरफ खींचें, फिर बाहर की तरफ खींचें, अंदर की तरफ खींचें और फिर बाहर की तरफ खींचें। जब अंदर की तरफ खींचें तो आपकी जो पिंडलिनियाँ है ना, ये वाली जगह, इनको हल्का सा टाइट करें और घुटनों की मसल्स को टाइट करें। सिर्फ ऐसे ऐसे इस तरीके से ना करें, कंट्रोल के साथ खींचें, फिर उसके बाद छोड़ें, कंट्रोल के साथ खींचें, फिर छोड़ें, कंट्रोल के साथ खींचें और फिर छोड़ें। और जब बाहर की तरफ छोड़ें तब भी घुटनों को टाइट करें, काफ को टाइट करें। इससे पैरों की सिर्फ एंकल्स नहीं बल्कि आपकी काफ मसल्स, पिंडलिनियाँ और घुटनों के आसपास की मसल्स पे भी बहुत अच्छा खिंचाव आ रहा है। बाहर की तरफ खींच के रखें, होल्ड करें, one two three four five. अंदर की तरफ पुल करें और होल्ड करें, वन टू थ्री फोर और फाइव। अब अपने पैर को ऐसे मैट पर रखते हुए हल्का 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 ऐसे टैप करेंगे, ऐसे। इससे पैरों में ना बड़ी अच्छी ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव होगी। ऐसे टैप करें, टैप करें, टैप करें, टैप करें, टैप करें, टैप करें। इतना करने मात्र से आपके पैर में ना एक झिनझिनाहट सी महसूस होगी, एक टिंगलिंग सा सेंसेशन आएगा, क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन जो है वो इम्प्रूव हो गया है। दोस्तों, अगर आप सभी मेरी निगरानी में रह के योग का अभ्यास करना चाहते हैं तो आप सभी का स्वागत है मेरी ऑनलाइन योगा क्लासेस में। इन ऑनलाइन योगा क्लासेस को जूम के माध्यम से संचालित किया जाता है ताकि देश और दुनिया के किसी भी कोने में रह रहे हो आप आसानी से मेरे साथ जुड़ के योग का अभ्यास कर सकें।
अगर आप बिगनर हैं, ऑलरेडी योग का अभ्यास कर रहे हैं या कि आपको किसी भी तरीके की कोई हेल्थ कंडीशन है तो घबराइए नहीं, ये क्लासेस आपके लिए बहुत ही लाभदायक होने वाली हैं। इन क्लासेस में हम क्या क्या सीखेंगे? इन क्लासेस में हर दिन हम अलग अलग तरीके के आसन, प्राणायाम, ध्यान कैसे करते हैं, रिलैक्सेशन कैसे करते हैं और साथ ही क्लींजिंग टेक्निक भी आपको सिखाई जाती है step by step. In classes को ज्वाइन करने के बाद मेरे जो एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स हैं उनको अपनी हेल्थ कंडीशन से उबरने में बहुत मदद मिली है। चाहे वो थायराइड को कंट्रोल करना हो, डायबिटीज़ को मैनेज करना हो, हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर को मैनेज करना हो, स्ट्रेस, एंग्जाइटी, डिप्रेशन, पीरियड्स ना होना, पेनफुल पीरियड्स होना, P C O D, P C O S की समस्या, रात में नींद ना आने की समस्या, शरीर में बिल्कुल ताकत नहीं है, स्ट्रेंथ नहीं है, स्टेमिना कम हो गया है उसको बढ़ाना चाहते हैं, इंड्योरेंस को बढ़ाना चाहते हैं, तो इन सारी समस्याओं में मेरे जो एग्जिस्टिंग स्टूडेंट हैं उनको अपनी हेल्थ कंडीशन में गजब का चेंज देखने के लिए मिला है और उनको स्वास्थ्य लाभ भी मिला है। किसी कारण से अगर आप ये ऑनलाइन योगा क्लासेस नहीं ज्वाइन कर पा रहे हैं, यानी जिसमें इंटरेक्टिव जूम के सेशन नहीं ज्वाइन कर पा रहे हैं, तो आप मेरे द्वारा कुछ कोर्सेज डेवलप किए गए हैं जो कि प्री रिकॉर्डेड सेशन हैं, एक्सक्लूसिव वीडियोस हैं, यूट्यूब में बिल्कुल भी आपको नहीं मिलेंगी। ये एक्सक्लूसिव वीडियोस आपको मेरी वेबसाइट पे मिल जाएगी। इन वीडियोस को प्ले करके आप अपने घर के कंफर्ट जोन में रह के कभी भी किसी भी वक्त कितनी भी बार इन वीडियोस के माध्यम से अभ्यास कर सकते हैं। ये वीडियोस कंप्लीट बिगनर फ्रेंडली हैं, जिसमें आपको आसन, प्राणायाम, ध्यान हर एक चीज़ सीखने के लिए मिलेगी। अगर आप इन जूम क्लासेस और रिकॉर्डेड सेशन के बारे में और भी जानकारी चाहते हैं तो मेरी वेबसाइट ज़रूर विजिट कीजिएगा, जो कि है W W W dot yoga with Shaheeda dot com, या कि फिर यहाँ पर मैंने एक व्हाट्सएप नंबर शेयर किया हुआ है। इस व्हाट्सएप नंबर पर अगर आप एक व्हाट्सएप कर देंगे तो आपको क्लास और कोर्स के बारे में जो डिटेल्स है वो भेज दी जाएगी। मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ आप सभी को योग सिखाने के लिए। जाइए मेरी वेबसाइट विजिट कीजिए या कि फिर एक व्हाट्सएप कीजिए और शुरू करते हैं। अब अगला अभ्यास करेंगे एंकल्स को रोटेट करने का। पूरे के पूरे एंकल को ऐसे गोल गोल घुमाएंगे, एड़ी को और अंगूठों को एक दूसरे के साथ जोड़े हुए पूरे एंकल को गोल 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 जब आप घुमाएंगे ना, तो आप तो जानते ही हैं पूरे बॉडी की जो नस नाड़ियों की एंडिंग है वो पैर से होती है। तो इस तरीके से अभ्यास करने से उन नस नाड़ियों में बहुत अच्छा खिंचाव आता है। एक डायरेक्शन में टेन टाइम्स कर लें तो फिर इसको दूसरी डायरेक्शन में घुमाएं और फिर हल्का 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 फिर से टैप करना शुरू करें। और ये टैपिंग आप जितनी बार भी कर सकते हैं उतनी बार आराम से ऐसे धीरे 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 टैप करें। फिर उसके बाद थोड़ा सा रेस्ट करें। अब एंकल पर काम कर लिया है, अब ज़रा अपने काफ मसल्स पर काम करते हैं, इस पर पिंडलियों पर काम करते हैं, यहाँ पर काम करते हैं। बहुत सी बहुत ज़्यादा कड़ापन अगर आपकी पिंडलियों पे है ना, वो भी दर्द का बहुत बड़ा सबब होता है। तो आराम से अपने पैर को इस तरीके से मैट पर रखें, दोनों हाथों को हैंड रेस्ट पर रखें, बैक रेस्ट पर रेस्ट करें, एड़ियों को उठाएं और फिर एड़ियों को ड्रॉप करें, हील को उठाएं और हील को ड्रॉप करें, हील को उठाएं और हील को ड्रॉप करें। इससे आपकी सोलियस मसल्स जो है ना वो ट्रेन होती हैं, काफ मसल्स जो है ना उसका कड़ापन कम होता है, और साथ ही इस जगह की जो मसल्स हैं इनको, इनमें जितना ज़्यादा कड़ापन कम होगा, ये आपके डाइजेशन को भी इम्प्रूव करती है। इस तरीके से ओपन करें, मेटाबॉलिज्म को इम्प्रूव करती है, जो कुछ भी खाया पिया है अच्छी तरीके से पचाने में मदद करती है। तो हुआ ना बहुत बड़ा लाभ। इस तरीके से सिर्फ उठाएं और फिर ड्रॉप कर दें, उठाएं और फिर ड्रॉप कर दें। अगर ये अभ्यास आप पाँच मिनट कर सकते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा अभ्यास हो जाएगा। एक बार में ऐसे आराम से बैठे हुए हैं और ऊपर नीचे करें। कभी आप ऑफिस में भी हैं, ऑफिस में भी इस तरीके से उठाएं, कभी घर पे बैठे हैं, चेयर पे बैठे हैं, सोफे पे बैठे हैं, बात कर रहे हैं किसी से, तो एड़ियाँ उठाएं और ड्रॉप करें। तो इस तरीके से अभ्यास से अपनी हम काफ मसल्स को ढीला कर सकते हैं और वहाँ पर ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव होगा। इस अभ्यास को करने के बाद भी फिर से टैप करें, पैरों को टैप करें, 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 टैप करें। फिर उसके बाद फिर से इस झंझनाहट को महसूस करें। अगले अभ्यास में हम क्या करेंगे, अपने घुटने पर काम करना शुरू करेंगे। तो धीरे धीरे हम क्या कर रहे हैं, पहले उंगलियों पर काम किया, एंकल पर काम किया, काफ पर काम किया, क्योंकि सारी मसल्स तो एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई है ना। अब घुटनों पर काम करते हैं, एक एक करके। पीछे की तरफ झुके हुए हैं। अब धीरे से अपने दाहिने पैर को उठाया, सीधा किया, घुटनों को टाइटन किया। ये नहीं कि सिर्फ ये कर रहे हैं ऐसे ऐसे, झुलाना नहीं है, झुलाना नहीं है, कॉन्शियस प्रैक्टिस करना है। ध्यान को यहाँ पर घुटने पर रखा, ऐसे सांस लीजिए, सांस छोड़िए, सांस लीजिए, सांस छोड़िए, सांस लीजिए, सांस छोड़िए, सांस लीजिए, सांस छोड़िए। एक एक पैर को बहुत आराम से, झटके से नहीं करना है अभ्यास कोई भी। ऐसे सांस लीजिए और सांस छोड़िए। Last three, two and one. फिर उसके बाद अपने पैर को आराम से मैट पर रहने दीजिए। अब दूसरे पैर के साथ यही अभ्यास करेंगे। कैसे? सांस लीजिए, सांस छोड़िए, सांस लीजिए, घुटने को टाइटन कीजिए, घुटने के मसल्स को, फिर मैट पर रख दीजिए। सांस लीजिए, सांस छोड़िए, सांस लीजिए, सांस छोड़िए। लास्ट थ्री। तो इसका अभ्यास दस से पंद्रह बार आप कर लेंगे। एंड लास्ट वन। और उसके बाद अपने मैट पर अपने पैरों को रखें, फिर से टैप करें, टैप करें। इस तरीके से टैपिंग से इतना अच्छा ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव हो जाएगा और आपको बहुत मज़ा आने वाला है ये प्रैक्टिस करके।
अब आप क्या करेंगे ना, दोनों पैरों की एड़ियों को और अंगूठों को साथ में जोड़ लें इस तरीके से। फिर उसके बाद अब इसी प्रैक्टिस को करें। धीरे से अपने पैरों को इस तरीके से बॉडी के सामने स्ट्रेच करें, घुटनों को टाइट करें, थाई की मसल्स को टाइट करें मजबूती से, और फिर उसके बाद धीरे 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 कंट्रोल के साथ ड्रॉप करें। कैसे? सांस लेते हुए पैरों को खोलें बॉडी के सामने, होल्ड करें थोड़ा, one two three four five, और फिर धीरे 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 कंट्रोल के साथ ऐसे ड्रॉप करें। फिर से सांस लें, होल्ड करें, one two three four five, फिर उसके बाद फिर से ड्रॉप करें। ऐसा नहीं कि सिर्फ आप ऐसे इस तरीके से ऐसे झुला रहे हैं, ये झुलाएंगे तो और नी को हर्ट कर लेंगे आप, नी में और दर्द होने लगेगा। इसीलिए अभ्यास जितना आसान हो, जितना सरल हो और जितने आप कॉन्शियसली प्रैक्टिस करें, ताकि जो दिमाग है, जो ब्रेन की सेल्स हैं, उनका कम्युनिकेशन आपके पूरे नी के अराउंड जो मसल्स हैं उनमें क्या काम हो रहा है उसकी पूरी जानकारी हो जाए। ऐसे उठाएं, होल्ड करें, one two three four five, drop. फिर से उठाएं और होल्ड करें, one two three four five, और इस तरीके से ड्रॉप करें। इतना आप करने मात्र से ना अपने पैरों में गजब का इफेक्ट देखेंगे और मात्र एक हफ्ता सात दिन अगर ये अभ्यास करेंगे ना, तब का चेंज आपके पैरों पर आएगा। और आप सभी अगर कुछ चेंज महसूस कर रहे हैं ना तो मुझे कमेंट करके भी बताया कीजिए, वीडियोस कैसी लगती हैं वो भी कमेंट करके बताया कीजिए। ऐसे अब क्या करेंगे, थोड़ा सा अपने पैरों के, दोनों पैरों के बीच में एक तकिया लेके आएंगे और तकिए को रख लेंगे, और तकिए को रखने के बाद फिर से घुटने और थाई की मसल्स पर काम करेंगे, ठीक है ना। मैंने ये तकिया ले ली है, इस तकिए को मैं ऐसे इस तरीके से गोल कर दे रही हूँ, मतलब थोड़ी सी ऐसी तकिया लीजिएगा जो थोड़ी सॉफ्ट हो। तो इस तरीके से मैंने इसको टू फोल्ड कर दिया है और थोड़ा सा ऐसे कुर्सी में बाहर की तरफ आके बैठूंगी ऐसे। और फिर उसके बाद अपने दोनों जांघों के बीच में, घुटने के बीच में नहीं, थोड़ा सा पीछे, घुटने से थोड़ा सा पीछे ऐसे रखते हुए, इस तरीके से रखते हुए अपने जांघ से अपने तकिए को दबाने की कोशिश करूंगी। दबाएं दबाएं, जितना खुद से ताकत लग सकती है ना उतना दबाएं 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 और फिर ढीला छोड़ दें। फिर से तकिए को पकड़ के रखें, इसको दबाएं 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 अच्छी तरीके से और फिर इसको ढीला छोड़ दें। इसके अभ्यास से जो मसल्स हैं थाई की, घुटने से लगी हुई जो मसल्स हैं उनमें बहुत ही ज़्यादा मजबूती आएगी। फिर ढीला छोड़ दें। तो ये सारे जॉइंट्स धीरे धीरे आप जब ट्रेन करेंगे ना तो आपको खुद ब खुद घुटने के आसपास की मसल्स में जो पेन होता है, घुटने में पेन होता है, घुटने में कट कट की आवाज़ आती है, उसमें बहुत ही ज़्यादा कमी महसूस होने लगेगी। धीरे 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 जितना हो सके ज़ोर से दबाएं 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 और फिर इसको ढीला छोड़ें। तो इसका भी अभ्यास कम से कम दस से पंद्रह बार कर लें। दस से पंद्रह बार नहीं कर सकते हैं तो पाँच से सात से शुरुआत करें, फिर उसके बाद इसको ढीला छोड़ दें ऐसे।
अब क्या करें, अपने तकिए के तकिए को दोनों पैरों के बीच में ऐसे दबा के रखें, दोनों हाथों को हैंड रेस्ट पर रखें और फिर दबा के रखा है आपने, फिर उसके बाद धीरे धीरे पैरों को ऐसे सीधा करें और फिर उसके बाद वापस से मैट पर ड्रॉप करें, फिर उसके बाद धीरे से पैर को सीधा करें, फिर वापस से मैट पर ड्रॉप करें। दबा के रखा है ताकि ये कॉन्ट्रैक्शन बना हुआ है, और फिर उसके बाद रिलीज़ करें। एक एक पैर से आप इसका अभ्यास जब आप करेंगे तो ख़ुद आप फ़र्क महसूस करेंगे। इस तरीके से दबा के रखा है और फिर उसके बाद ten times right right side और टेन टाइम्स आपको लेफ्ट साइड इसी प्रैक्टिस को ऐसे करना है। फिर एक एक पैर से जब कर लें और थोड़ा आपको कॉन्फिडेंस आ जाए तो दोनों पैरों को धीरे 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 ऐसे सीधा करें और होल्ड करें, one two three four five. फिर उसके बाद वापस से ड्रॉप करें, फिर से उठाएं, लेकिन दबा के रखा है, ढीला नहीं छोड़ा है थाइस को, ऐसे one two three four five ऐसे फिर से ड्रॉप कर दें, फिर से करें, उठाएं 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 उठाएं, होल्ड करें, five four three two one, फिर से ड्रॉप कर दें। तो इतना करने मात्र से गजब का आपका जो स्ट्रेंथ है घुटनों का वो बढ़ जाएगा और कुछ ही दिनों में चलना फिरना दौड़ना भागना फिर से शुरू कर देंगे। है ना बहुत अच्छी एक्सरसाइज। तो तकिए को मैंने रख दिया साइड में और फिर उसके बाद पैरों को फिर से टैप किया, टैप किया, टैप किया, टैप किया, टैप किया, टैप किया, इस तरीके से। तो देखा आपने कितनी आसान थी ना ये सारी एक्सरसाइजेज। हर रोज़ इनका अभ्यास कीजिए। अगर आप चाहते हैं आपके बताए हुए किसी टॉपिक पे मैं वीडियो बनाऊं तो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर मेरा चैनल अच्छा लग रहा है, मेरा प्रयास आपको पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही इस वीडियो को कॉपी करके अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को भी खूब भेजिए ताकि उनको भी स्वास्थ्य लाभ मिल सके। अगली वीडियो में बहुत जल्दी मिलूंगी। आप सभी अपना ख्याल रखें। नमस्ते।